साथियों नमश्कार, मैं साक्षी मेता 91 News 9 से आपका स्वागत करती हूँ गुटका कारोबारियों के बाद मदर्पतेश की आर्थिक राज़दानी कहलाने वाले इंदौर में और भी कई बड़े कारोबारियों की टैक्स चोरी उजागर करनी के लिए सेंटल जेस्टी की टीम लगातार लगी हुई है इसी के चलते इंदौर की केंग स्कूल वाटर और साथ ही देवास की एक कमपनी में अब तक करोडो रुपे तक का टैक्स चोरी मामला सामने आया है इसी के साथ एक और जानकारी भी सामने आई है कि कमपनी बिना विभाब को जानकारी दिये गए भी बहुत सारा माल स्टोर करकर रखी थी वो माल भी वहाँ से पकड़ा गया है सेंटल जेस्टी इंदौर की अलग-अलग टीमों ने मंगलवार सुबह से ही एक सर्च की कारवाई फिर शुरू की इंदौर की मेसर्स मोडवेर इंडिया मेसर्स मोडवेर इंपेस कमपनी जिसके मालिक प्रमीन मुरार का एवं पुनित मुरार का हैं के यहाँ पर सर्च की कारवाई की इस कमपनी के द्वारा किंग कूल और हाट वाटर बटल का निर्मान किया जाता है मतलब थरमास का निर्मान होता है अब तक की जाच में यह बात सामने आने की ख़बर मिल रही है कि तीन अलग-अलग गोदाम मिले हैं जहां पर चुरा कर टेक्स चोरी कर माल को रखा गया था जिसकी सूचना विभाग के पास नहीं थी इसी तरह अलग-अलग लेप्टाप से डाटा भी कलेक्ट किया जा रहा है उनके घर फेक्टरी पर भी सर्च की कारवई चल रही है संटरल जेस्टी के कमिशनर नीरव मलिक जॉइन कमिशनर विरेन जेन डिप्टी कमिशनर दीपक सेनी अधिक्षक अनिलाचार अविनाज जोसी मनिश खावत सहित अन टीम के द्वारा यहां सर्च की कारवई की जा रही है संभावन यहा है कि यहां सर्च में करोण रुपई की टेक्स्चोरी सामने आ सकती है